Assalamualaikum Everyone, you can see we are here for the sericulture excursion tour with our students. और स्टूडेंट्स हमसे आगे हैं और ये है हमारे HOD honourable Suryavanshi sir. So हम इनको फॉलो करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। सो स्टूडेंट्स कुछ ज़्यादा ही आगे जा चुके हैं हमसे, लेकिन मुझे व्लॉगिंग करनी है इसलिए भी मैं स्लोली चल रही हूँ। और माशाल्लाह से बहुत अच्छे ये नज़ारे देखने को मिल रहे हैं। आ, सोयाबीन के खेत है ये और इस तरह से ये अल्लाह की जो कुदरत है, जो किसानों की मेहनत है, वो हमें देखने को मिल रही है बहुत दिनों के बाद। और स्टूडेंट्स काफ़ी आगे जा चुके हैं, हम कलीग पीछे ही रह चुके हैं। अब हम जा रहे हैं स्लोली स्लोली। सो हम धीरे धीरे मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं। मौसम माशाल्लाह से बहुत अच्छा है और हमने स्टूडेंट्स को अपने कुछ स्नैप्स लेना चाहते हैं, सो लेने के लिए कह दिया है। और हम कलीग भी एक दूसरे के साथ ये वीडियो कैप्चर कर रहे हैं। और ये है मेरे कलीग सिद्दीकी मैम, वाघमारे सर, जिनकी हाइट बहुत ज़्यादा है। सो मैं कैमरे में इनकी हाइट को एडजस्ट कर रही हूँ क्योंकि मेरी हाइट कम है। सो हम यहाँ पर भी बहुत हंसे इस बात को लेकर। सो इस तरह से हमें प्लांट्स में से बहुत केयरफुली जाना पड़ रहा था। सो मुझे हॉलीवुड मूवी में का एक जो एडवेंचरस किलिंग का जो होता है पैटर्न वो याद आ गया। मैंने सिद्दीकी मैम से कहा प्लीज़ मैं लास्टली चल रही हूँ, सो अगर मैं गायब हो जाऊँ तो मेरा ख्याल रखिएगा। और हम इस बात को डिस्कस करके हंस रहे थे और बहुत केयरफुली हमें यहाँ से जाना था हमारी मंजिल की ओर, जो कि है सिल्क वर्म फार्मिंग। सो यहाँ पर जो ये बनाया हुआ है वो सिल्क फार्मिंग के लिए पूरी जो खेती की गई है। और हम स्लोली स्लोली जा रहे हैं यहाँ पर। और आप देख सकते हैं माशाल्लाह से कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये मलबेरी प्लांट्स हैं। सो हमने ये मंजिल के जो रास्ते को अच्छे से तय कर लिया है और अब हम पहुंच रहे हैं जहां पर हमारे स्टूडेंट्स और ऑनरेबल HOD Suryavanshi sir हैं और हमारे बर्थडे मामा हैं और ये वाघमारे सर और ये हमारे स्टूडेंट्स। सो आप देख सकते हैं अब हम यहाँ वेट कर रहे हैं बिकॉज़ जिनकी ये फार्मिंग है वो खाना खा रहे थे। तो तब तक हमारे honourable HOD Suryavanshi sir students को लेक्चर डिलीवर कर रहे थे, sericulture की जो इन्फॉर्मेशन है वो बता रहे थे और हमें बहुत इंटरेस्ट आ रहा था ये सारी बातें और नॉलेज जानने के लिए, क्योंकि हमने ये फ़र्स्ट टाइम सुनी है और अब तक हमने ऐसे लाइव देखा नहीं था।
इस तरह से हमने ये बहुत अच्छा नॉलेज गेन किया है और अशोक मामा भी बहुत गौर से सुन रहे हैं और बर्थडे मामा सर की और स्टूडेंट्स की पिक्चर्स ले रहे हैं और वीडियो ले रहे हैं जो सर इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। और सर बता रहे थे कि स्टूडेंट्स जिनके पास फार्मिंग है वो ये कंसेप्ट को यूज़ करके बहुत तरक्की कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स को भी बहुत इंटरेस्ट आ रहा था। सर का जो लेक्चर डिलीवर करने का जो तरीक़ा है वो बहुत अच्छा होता है, बहुत अंडरस्टैंडिंग है। और आ, हम जो माजल गांव की excursion tour के लिए गए थे हमारे कॉलेज की तरफ से, जो कि पिसीकल्चर के लिए था, सो वो भी बहुत इंटरेस्टिंग था। तब भी सर ने हमें बहुत अच्छी नॉलेज बताई थी और मुझे मेरे सारे फ्रेंड्स की याद आ गई। सो जो भी मेरे फ्रेंड्स ये वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और आपको भी सारा जो हमने वक्त एक साथ बिताया हुआ था, excursion tour, college department, college campus, सब याद आ गया होगा। और मुझे लिटरली बहुत याद आई उस दिन। आ, मैंने बहुत मिस किया आप सबको। कल जैसे कि मुझे ऐसा लग रहा था मेरे फ्रेंड्स साथ होने चाहिए थे। और आप देख सकते हैं ये है जो सिल्क वॉर्म्स हैं, इन्हें यहाँ पर रखा गया है। इन्हें इस तरह से ये जो मलबेरी के प्लांट्स होते हैं उनकी जो फीडिंग करते हैं वो लोग, उन्हें रेगुलरली वो खिलाना पड़ता है मलबेरी प्लांट्स। सो यहाँ पर उन्हें प्लेस किया जाता है, अच्छे से नेट वगैरह लगाई गई है ताकि कोई इंसेक्ट्स वगैरह अंदर ना जा पाए, क्योंकि ये जो हमारे फार्मिंग के जो सर है वो आ चुके हैं। सो ये बता रहे थे कि कोई एक इंसेक्ट है जो कि इन पर एग्स ले करती है और बहुत नुकसान होता है, सो इसलिए ये नेट लगाई हुई है। ये जो सर है वो आ चुके हैं और वो स्टूडेंट्स को अच्छे से नॉलेज दे रहे हैं और ऑनरेबल एचओडी सर सूर्यवंशी सर जो हैं हमारे, उनको बता रहे हैं सारी डिटेल्स जो भी है। और ये जिनकी फार्मिंग है वो सर भी स्टूडेंट्स को इसकी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं कि किस तरह से इसकी फार्मिंग की जाती है और इसके क्या एडवांटेजेस है और कितना यील्ड होता है, कल्टीवेशन होता है और जो सिल्क वर्म्स होते हैं उनकी टाइम ड्यूरेशन जो होता है और जो ककून वो प्रोड्यूस करते हैं उसके लिए कितना टाइम लगता है और जिस तरह से इसकी जो प्रोसेस होती है उसका जो टाइम ड्यूरेशन बता रहे थे। और अशोक मामा बहुत सीरियसली <laughs> इस लेक्चर को सुन रहे थे, आप देख सकते हैं। स्टूडेंट्स भी सुन रहे थे लेकिन अशोक मामा लिटरली बहुत सीरियसली इस नॉलेज को सुन रहे थे। और हमने फिर यहाँ पर जो बातें सुनी, ऐसा लग रहा था जैसे कि कितने हम लोग इन बातों से अनजान हैं। हमें पता होना चाहिए सही में जिसके पास खेत वगैरह है, जो गरीब लोग हैं, गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है सारी चीज़ें, जैसे कि सिल्क वर्म्स होते हैं, मलबेरी प्लांट्स की जो सीड्स होती है। जस्ट आपके पास अगर ज़मीन है, खेती बाड़ी है, तो आप इसका बहुत अच्छे से एडवांटेज ले सकते हैं। सो ये जिनकी फार्मिंग है वो सर कुछ नॉलेज दे रहे हैं, वो आप सुन सकते हैं।
बॅच चालू आहे. ही बॅच आता दहा तारखेपर्यंत बाहेर पडते. परत वीस तारखेला पुढचा हे पाला येतो येणाऱ्या वीस ऑक्टोबर. वीस ऑक्टोबरला परत चौकी. आणि मी ऑलरेडी दहा दिवस सांभाळलेल्या आळ्या आहेत. म्हणजे जसं आपण हे शेती करतो तसं मायक्रो अवस्थेतल्या आळ्या तयार करणारे असेच शेतकरी आहेत.
हां हां हां. आहेत का?
हां परळी.
बरं बरं. परळी.
परळी किंवा अजून आहे शेतकरी आहेत.
हां हां हां.
आणि ते आपण मायक्रो अवस्थेतल्या आळ्या दहा नंबरच्या आळ्या.
और अब हम एंटर करेंगे जो सिल्क फार्म है, जो सिल्क वर्म्स रखे हुए हैं जहाँ पर, और जो स्टूडेंट्स या फिर लेक्चरर्स ने परफ्यूम डीओ लगा कर आए हैं उन्हें अंदर जाने के लिए मना किया गया है, क्योंकि पिछली कि, किसी बैच में इसी तरह excursion tour में आ, किसी ने डीओ वगैरह लगा कर आए थे स्टूडेंट्स, या फिर किसी ने लगाया होगा, सो आ, इनका नुकसान हो चुका था जिनकी ये फार्मिंग है। सो इसलिए आ, फिर भी इन्होंने इजाज़त दी थी, अगर लगाए भी होगे तो जा सकते, लेकिन किसी का नुकसान करना अच्छा नहीं होता है। तो जिसने लगा कर आए थे डीओ वगैरह तो वो बाहर ही ठहरे थे। <laughs> मैं भी लगाती हूँ, लेकिन मुझे पता था इसलिए मैं लगा कर नहीं आई थी आज। और हम देख सकते हैं कि माशाल्लाह से कितने अच्छे से यहाँ की फार्मिंग की जाती है, इन सिल्क वर्म्स को मेंटेन किया जाता है। ये इतने सारे पत्ते जो होते हैं, लीव्स होते हैं मलबेरी के, ये खाते हैं ये रेगुलर। सो इसके लिए इतनी मेहनत लगती है सिर्फ के मतलब जो डे बाय डे इनकी जो आ, खाने की कैपेसिटी होती है वो इन्हें प्रोवाइड करनी ही होती है एनी how, जैसे कि आज करेंगे या कल करेंगे, ऐसे टाल नहीं सकते। सो ये हमें नॉलेज ये जो फार्मिंग जिनकी है वही सर ने दी थी, और स्टूडेंट्स सब देख रहे हैं और बर्थडे मामा भी देख रहे हैं। और आप देख सकते हैं मैं भी आकर सब कुछ देख चुकी हूँ और आपको बताने के लिए मैंने व्लॉगिंग स्टार्ट की है। सो आपको मैं करीब से बताऊंगी, मैंने सेल्फी ली है सिल्क वर्म के साथ। सो अब आप करीब से देख सकते हैं ये किस तरह से नज़र आते हैं सिल्क वर्म, और लिटरली ये इतने लीव्स खाते हैं। और इसकी मैं आपको करीब से वीडियो भी बताऊंगी। आप देख सकते हैं इनका कितना बड़ा बड़ा साइज़ है और किस तरह से ये सिर्फ खाने में मगन है। So now I will show you a video which was captured by a student. Look at this worm, how much speed he is having for eating a leaf. You can see very clearly.
सो, ये जो सिल्कवर्म ककून बनाता है आप देख सकते हैं ये कुछ ऐसा होता है। मैंने इसे अपने हाथ की हथेली पर रखकर बता दिया है आपको। और अब हम यहाँ से निकल चुके हैं क्योंकि हमें वापस जाना है अब। सो बाय बाय सिल्क वर्म्स। और अब हम सारे स्टूडेंट्स को लेकर निकल जाएंगे यहाँ से। आ, सर कुछ हमें चाहिए थे कॉलेज के लिए सिल्क वर्म्स, तो उसके लिए डिस्कशन कर रहे थे। और हम जा रहे हैं अब वापस हमारी मंजिल की ओर। सो आप देख सकते हैं हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो कितना एंजॉय किए हैं इस little but sweet excursion tour को। और हम यहाँ से वापसी का रास्ता ले रहे हैं और यहाँ रास्ते में पानी है। सो अब हमें इस बड़े से समंदर को पार कर कर जाना है। लेकिन बहुत अच्छा लगा, लिटरली इतनी अच्छी फीलिंग आ रही थी इस पानी से गुज़रते हुए। आप देख सकते हैं ये जो स्टूडेंट्स हैं हमारे, इन्होंने तो लिटरली चप्पल भी निकाल ली थी इसकी एंजॉयमेंट लेने के लिए, बट मैंने नहीं निकाली क्योंकि मुझे कैमरा भी होल्ड करना था। सो हम अब जा रहे हैं जहाँ पर वैन हमारी है। सो हम यहाँ पर आ चुके हैं, सब स्टूडेंट्स और हमारे साथ के कलीग और हमारे लेक्चरर। और अब हमने वैन में बैठना है। सो हम स्टूडेंट्स को वैन में बिठा चुके हैं और सर यहाँ पर कुछ डिस्कशन कर रहे थे, तो हम तब तक वैन में बैठ चुके हैं और अब हम निकलने वाले हैं। स्टूडेंट्स को बिठा रहे हैं बर्थडे मामा। मेरी स्कूटी तो कॉलेज में है, इसलिए मुझे कॉलेज में ही उतरना होगा, आखिरी स्टॉप वहीं होगा। सो जिनके बस स्टैंड वगैरह और जहाँ पर करीबी रास्ते में घर होंगे सो वो वहाँ उतर जाएंगे। इसलिए मैं पीछे गमज़दा बैठी हूँ, मुझे पीछे बिठा दिया गया है, लेकिन मैं खुश हूँ, मुझे बहुत एंजॉय हुआ आज। बर्थडे मामा और अशोक मामा का जो जोक्स होते हैं हम उस पर हंस रहे हैं क्योंकि बर्थडे मामा को हमने <laughs> आते टाइम से पीछे खड़ा कर दिया था। सो अब अशोक मामा उनकी फ़िक्र कर रहे थे बैठने के लिए। सो हम लोग ने इस excursion tour को बहुत एंजॉय किया। लिटरली मुझे कॉलेज डेज़ की याद आ गई और मेरे जो साथ में कलीग्स थे उनकी बहुत याद आई मुझे। मिस you so much सबको और जज़ाक अल्लाह खैर, इतनी अच्छी फ्रेंडशिप रही अपनी सबकी। और अब हम निकल चुके हैं कॉलेज के लिए, बैक टू कॉलेज। सो हमने बहुत एंजॉय किया इस टूर को और हमारे स्टूडेंट्स जो हैं वो भी इस व्लॉग में शामिल हुए। मुझे बहुत खुशी हुई। कुछ कुछ अलाउ नहीं करते, वीडियो नहीं लेने देते। So I am happy. So अब हम जा रहे हैं। You can see यहाँ पर बिल्कुल भी बारिश नहीं थी, लेकिन जैसे ही हम नियर टू कॉलेज आ चुके थे हमें अंदाज़ा हुआ कि बहुत बारिश हुई है इस एरिया में। सो शुक्र है हमारी जो excursion tour है वो स्पॉइल नहीं हुई। अगर वहाँ बारिश आ जाती तो हमें प्रॉब्लम हो जाती, तभी के तभी हमें रिटर्न होना पड़ता। और अब हम जा रहे हैं, मेरे साथ दो स्टूडेंट्स बैठी हुई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से खैर आफ़ियत से हम हमारे कॉलेज में अब पहुंच चुके हैं, हम एंट्री कर रहे हैं। So we are back to our college. अब मैं पार्किंग से मेरी स्कूटी लूँगी और घर वापस चली जाऊँगी और सब स्टूडेंट्स भी यहाँ से अपने अपने घर वापस चले जाएंगे। सो, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी, sericulture का excursion tour अच्छा लगा, so like share and subscribe कीजिएगा। Do remember in your prayers. ALLaH hafiz.